आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Given question है, केस स्टडी दे रखी है हमें यहाँ पे। Four students of a class are standing at a point P Q R S in a row and a column in their playground for a drill practice. Okay, फिर इसके बाद हमें दे रखा है based on the above figure answer the following questions, the quadrilateral PQRS formed by these points is. Okay, तो यहाँ पे PQRS जो पॉइंट दे रखे हैं, अगर हम इनको मीट करेंगे यहाँ से P से Q को, ठीक है, R से Q को, और यहाँ पे R से S को, और फिर P से S को, ओके, P से S को, तो यहाँ पे जो PQRS एक जो quadrilateral बन रहा है, तो ये बेसिकली किस टाइप का quadrilateral होगा, स्क्वायर होगा, रेक्टेंगल होगा, पैरेललोग्राम होगा या ट्रेपेजियम होगा। तो सबसे पहले तो हम ये चारों पॉइंट हमें दे रखे हैं PQRS, इसके हम कोऑर्डिनेट्स फाइंड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं P को देखूँगा सबसे पहले, तो P के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, यहाँ पे P के कोऑर्डिनेट बेसिकली यहाँ पे होंगे, तो P ये बेसिकली पॉइंट है, ये एक्स एक्सिस पे कितनी डिस्टेंस पे है 4, ठीक है, और वाई एक्सिस पे कितना है 5। ऐसे Q पॉइंट देखेंगे तो एक्स एक्सिस पे कितनी डिस्टेंस पे ये 7, और वाई एक्सिस पे कितनी डिस्टेंस पे ये 6, ठीक है। ऐसे यहाँ पे आर पॉइंट के हम कोऑर्डिनेट फाइंड करेंगे तो ये एक्स एक्सिस पे कितनी डिस्टेंस पे है 4, ओके, और वाई एक्सिस पे कितनी डिस्टेंस पे है 3, और एस पॉइंट हम देखेंगे यहाँ पे तो एक्स एक्सिस पे कितनी डिस्टेंस पे है 1 और वाई एक्सिस पे कितनी डिस्टेंस पे है 2, ठीक है। अब यहाँ पे हम इन जो चारों पॉइंट हैं जैसे S R, R Q, P Q और पी एस, ये quadrilateral बना रहे हैं, ठीक है। तो इन चारों quadrilateral की हम इंडिविजुअली साइड फाइंड करेंगे कि साइड की लेंथ क्या है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अगर हमें यहाँ पे कोई दो पॉइंट दे रखे हैं, लेट सपोज एक पॉइंट ये है और एक पॉइंट ये है, और दोनों पॉइंट के हमें कोऑर्डिनेट दे रखे हैं, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या है पी, ये एक्स कॉमा वाई, और इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट ये है क्यू, इसके कोऑर्डिनेट है एक्स कॉमा वाई, ठीक है। तो ये है X one comma Y one और ये है X two comma Y two, ठीक है। तो अब इन दोनों पॉइंट के बीच की जो डिस्टेंस है दैट इज डी, ये हम कैसे फाइंड करेंगे, डी इक्वल्स टू यहाँ पे होता है square root X two minus X one का whole square and plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, ठीक है। सिंपल है। अब तो जब यहाँ पे हम ये अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे एस आर, एस आर की अगर हम लेंथ फाइंड करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये स्क्वायर रूट, इसको मैंने मान लिया एक्स वन, इसको वाई वन, इसको एक्स टू, इसको वाई टू, तो ये क्या हो जाएगा फोर माइनस वन का होल स्क्वायर एंड प्लस ये हो जाएगा थ्री माइनस टू का whole square, three minus two का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा यहाँ पे square root four minus one three, three का square nine plus three minus two one का स्क्वायर वन, तो ये हो जाएगा स्क्वायर रूट टेन, ठीक है। तो ये जो बेसिकली एस आर है इसकी लेंथ क्या आ गई स्क्वायर रूट टेन। ऐसे ही हम आर क्यू की लेंथ फाइंड करेंगे, ठीक है। तो आर क्यू की लेंथ क्या हो जाएगी यहाँ पे, आर क्यू की लेंथ हो जाएगी हमारी यहाँ पे स्क्वायर रूट, अब इसको एक्स टू वाई टू मान लिया मैंने, तो ये हो जाएगा क्या X three Y three, ठीक है। तो जब हम इसकी डिस्टेंस आर क्यू की लेंथ फाइंड करेंगे तो ये हो जाएगा square root X three minus X two का होल स्क्वायर। तो एक्स थ्री क्या है सेवन और एक्स टू क्या है फोर, तो seven minus four three, three का whole square nine, and plus यहाँ पे हो जाएगा Y three minus Y two का होल स्क्वायर, तो सिक्स है वाई थ्री और वाई टू क्या है थ्री, तो सिक्स माइनस थ्री क्या है थ्री, तो थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा नाइन। तो अब इसको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो आर क्यू की लेंथ क्या हो जाएगी स्क्वायर रूट एटीन, और स्क्वायर रूट एटीन को हम यहाँ पे लिख सकते हैं नाइन इंटू टू, और नाइन अगर बाहर आ जाएगा स्क्वायर रूट से तो क्या हो जाएगा थ्री स्क्वायर रूट टू, ठीक है। तो सिंपल है, यहाँ पे जो लेंथ है आर क्यू की ये क्या आ जाएगी थ्री स्क्वायर रूट टू। ऐसे हम यहाँ पे पी क्यू की लेंथ फाइंड करेंगे, तो जब पी क्यू की लेंथ हम फाइंड करेंगे by using the square root formula, इस फार्मूला से जो डिस्टेंस वाले से, तो यहाँ पे आ जाएगी हमें पी क्यू की लेंथ कितनी फाइंड होगी यहाँ पे स्क्वायर रूट टेन, ठीक है। ऐसे यहाँ पे हम पी एस की लेंथ फाइंड करेंगे तो ये भी हमें फाइंड होगी यहाँ पे थ्री स्क्वायर रूट टू, ठीक है, by using the same method. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं इसमें क्या है कि जो अपोजिट साइड है वो बेसिकली इक्वल लेंथ की है। जैसे ये R Q three square root two है तो इसकी अपोजिट साइड है एस पी, इसकी लेंथ क्या है थ्री स्क्वायर रूट टू। ऐसे ही एस आर है, इसकी लेंथ कितनी है स्क्वायर रूट टेन है, तो पी क्यू की लेंथ ये भी स्क्वायर रूट टेन है। अब अगर अपोजिट साइड्स इक्वल है, बट यहाँ पे हमें एंगल के बारे में कोई डिस्कशन नहीं दिया गया, ठीक है, हमें केवल ये दे रखा है कि जो अपोजिट साइड है ये इक्वल है। तो जो गिवन ये quadrilateral होगा ये बेसिकली क्या है स्क्वायर तो होगा नहीं, क्योंकि स्क्वायर में ये एंगल होते हैं बेसिकली ये नाइन्टी नाइन्टी डिग्री होते हैं, तो ये तो होगा नहीं, रेक्टेंगल भी नहीं होगा। तो यहाँ पे क्या है ये पैरेललोग्राम होगा, क्योंकि पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड इक्वल होती हैं और एंगल के बारे में यहाँ पे कोई डिस्कशन हमें नहीं दे रखा है, ठीक है। तो जो हमारा आंसर है वो ऑप्शन थ्री है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।